anatomy में हम टर्मिनोलॉजी की बात कर रहे थे, अब हम टर्मिनोलॉजी ऑफ मूवमेंट की बात कर रहे थे। उसमें अब हम बात करेंगे abduction adduction की। ठीक है, abduction, abduction का मतलब आपको पता है, एबडक्ट वर्ड सुना होगा आपने, अगवा कर लिया। ठीक है, तो एबडक्ट जो है वो वो उसका मतलब ये होता है दूर ले जाना। ठीक है, एबडक्ट का मतलब ये होता है दूर ले जाना। तो अब हम पढ़ने जा रहे हैं abduction एंड adduction. बहुत आसान है, हम इसे एग्जाम्पल से देखते हैं। ठीक है, ये हैंड है, ये अभी जो है इसकी abduction हो चुकी है। ठीक है, इसे हमने बॉडी मेन बॉडी पार्ट से दूर, हम इसे क्या कर रहे हैं, मेन बॉडी पार्ट से दूर ले जा रहे हैं। तो this is called abduction of shoulder. ठीक है, and hip joint, hip joint में क्या है, ये हमारा, ये हमने क्या किया, लोअर लिम्ब को इस तरफ मूव कराया, दूर ले गए। ठीक है, मीडियन प्लेन से दूर ले जाएंगे तो इसको हम क्या कहेंगे, abduction. इसके उल्टा क्या कहलाएगा, adduction. ठीक है, जैसे हमारा हाथ इस तरह से है, हमने इसको मेन बॉडी की तरफ हम लेकर अगर आएंगे तो इसको हम क्या कहेंगे, adduction कहेंगे, क्योंकि एडिशन हो रही है। आप यूँ समझ लें आसान याद करने के लिए। इसी तरह पैर अगर हमारा इस तरह से है, लोअर लिम्ब इस तरह से, और हम इसे मीडियम प्लेन की तरफ लेकर आएंगे तो इसको हम कहेंगे adduction. ठीक है, हाथ में लोग बहुत कंफ्यूज होते हैं, तो हाथ में आपने सबसे पहले नॉर्मल जो है उसमें आपने एक मीडियम प्लेन बनाना है। ठीक है, मीडियम प्लेन बनाना है। उसके बाद आपने हाथ को इस तरह, अपनी उंगलियों को इस तरह, जैसे जैसे ये है, ठीक है, और ये है, इसमें देखिए उंगलियां करीब करीब हैं, इसमें उंगलियां दूर दूर हैं। ठीक है, तो ये जो उंगलियां करीब हैं ये क्या है, adduction है, और ये क्या है, abduction है। इजी है। ठीक है, ये adduction है, ठीक है, ऐड हुई हुई है, सारी मिली हुई है। ठीक है, और ये क्या है, abduction है। ठीक है, मीडियन लाइन प्लेन से दूर लेकर जाएंगे अगर हम, तो मीडियम मीडियन लाइन से दूर लेकर जाएंगे तो वो abduction होगी। इसी तरह से बिल्कुल एज it is foot में भी है, फुट में भी यही है कि ये अगर हम इसको मीडियन प्लेन तसव्वुर कर लें तो fingers की, phalanges की मूवमेंट जो होगी, अगर हम अवे ले जाएं मीडियन प्लेन से तो this will be called as abduction. ठीक है, abduction of toes. ठीक, अच्छा, अब हम यहाँ पे देखें अगर ये किसकी बात हो रही है, हैंड नॉर्मल पोजीशन में, न्यूट्रल पोजीशन में किस तरह से, इस तरह से है। ठीक है, अच्छा, थंब के लिए ये देखें थंब, अच्छा यहाँ पे पहले देखें थंब यहाँ पर कैसा है, एक्सटेंशन ऑफ थंब। ठीक है, थंब जो है एक्सटेंडेड पोजीशन में। ठीक है, थंब इस तरह से क्या है, एक्सटेंडेड पोजीशन में, इस तरह नॉर्मली इस तरह क्या है, एक्सटेंडेड पोजीशन। ठीक है, ये अगर एक्सटेंशन है तो ये क्या है, ये फ्लेक्जन है। ठीक है, ये क्या है, फ्लेक्जन है। ठीक है, अब यहाँ पे देखें ये एक्सटेंशन हमने आपको बताया कि ये एक्सटेंशन है। ठीक है, तो ये क्या है, this will be called as flexion. तो यहाँ पर ये जो आपका जो थंब है ये फ्लेक्स भी है और एबडक्ट भी है, एडक्ट भी है, क्योंकि ये ऐड हुआ हुआ है। ठीक है, जो आपका पाम है उसके साथ मिला हुआ है। ठीक है, ठीक है, ठीक है जी। तो यहाँ पर दोनों दोनों एक चीज़ें एक साथ हो रही है, ये बात आपने याद रखनी है। ये जो कंडीशन है इसमें थंब जो है फ्लेक्स भी है और एडक्टेड भी है, फ्लेक्स भी है और एडक्टेड भी है, ठीक है। तो जब ये एडक्टेड है तो एबडक्टेड क्या है, abduction ऑफ थंब ये है, ठीक है। देखिए जी ये क्या है, इसको बोलते हैं adduction, फ्लेक्शन एक साथ हो रही, ठीक है। ये क्या है, एक्सटेंशन है, ये क्या है, एक्सटेंशन है, ठीक है। और ये क्या है, और ये क्या है, इसको बोलते हैं abduction, इसको क्या बोलते हैं, abduction, ठीक है, इसको हम बोलते हैं abduction. अभी मैं एक कॉन्सेप्ट क्लियर कर देता हूँ कि अगर इस तरह की मूवमेंट हो, इस तरह की मूवमेंट हो, इस तरह से, तो हम उसे कहेंगे अपोजिशन, उसे हम कहेंगे अपोजिशन। और अगर ये मूवमेंट वापस हो जाए तो हम इसे कहेंगे reposition, opposition reposition, opposition reposition, ठीक है, अपोजिशन रिपोजिशन, ठीक है। ये याद आपने याद रखनी है। सरकमडक्शन का मतलब तो आपको पता है, circum means anything which is related to, circum का वर्ड सुनते ही समझ आता है कि सर्कुलेटरी हो या कोई राउंडेड राउंड की बात की जा रही हो, ठीक है। तो सरकमडक्शन में क्या है, पूरी मूवमेंट, ठीक है, हर किस्म के मूवमेंट उसमें शामिल है, हर किस्म के मूवमेंट उसमें शामिल है। Thank you.